जस्ट अभी अभी मैंने Vadh का ट्रेलर देखा, starring Sanjay Mishra ji and Neena Gupta ji. Trailer तो मुझे एक नंबर लगा है, मूवी बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो सकती है, पर ट्रेलर पे बात करने से पहले मेरा एक सवाल है, और सवाल यह है कि इस मूवी को कितने लोग देखने जाएंगे? क्योंकि मुझे तो लगता है ये मूवी अच्छी होने के बावजूद भी फ्लॉप हो जाएगी। पता है क्यों? क्योंकि इसमें कोई बड़ा स्टार नहीं है और हमारी ऑडियंस ठहरी सबसे बड़ी दोगली ऑडियंस, जो इंटरनेट पे शोर तो मचाती है कि Sanjay Mishra ji is legend, कि वो एक बहुत ही ग्रेट एक्टर है, पर सच तो यह है कि जब उनकी कोई फिल्म आती है तो थिएटर में रात में कब्रिस्तान जैसा सन्नाटा होता है। पंकज त्रिपाठी जी को भी ले लो, उनके भी तो बहुत फैन है, पर जब उनकी शेरदिल आई तो थिएटर में मक्खी तक नहीं पहुंची देखने, और हमारे शहर में तो एक हफ्ते में ही उतर गई थी। इंटरनेट पे तो लोग कुछ भी बोल देते हैं, बट ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही है। और दूसरा सच ये भी है कि यहाँ पे सिनेमा का अर्थ सिर्फ मसाला Movies है। चलो ये दुखड़ा किसी और दिन सुनाऊंगा, फिलहाल Vadh के ट्रेलर पे बात करते हैं क्योंकि मुझे वो बहुत अच्छा लगा है। आई I mean mean, मैं मूवी के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, मैं तो जाऊँगा देखने अगर शो कैंसिल नहीं हुआ तो। बस ट्रेलर में एक ही दिक्कत है कि इन्होंने कुछ ज़्यादा ही रिवील कर दिया। आई I mean mean, आपको ऑलमोस्ट पूरी स्टोरी ट्रेलर से ही पता चल जाती है। तो यार सीन ये है कि Sanjay Mishra के हाथों एक मर्डर हो जाएगा। ओ सॉरी, मर्डर नहीं Vadh, क्योंकि पापियों का मर्डर नहीं Vadh होता है। हराम का माल कमाने के बाद आदमी सिर्फ दो ही जगह मिलता है, दारू के कनस्तर में या वैश्या के बिस्तर में। वैसे एक और जगह है, कब्र में, वहीं तो इसको पहुंचाएंगे Sanjay Mishra ji. ऑफ कोर्स गिल्ट में वो पुलिस के पास जाएंगे और बताएंगे कि उनसे एक मर्डर हुआ है। अब भोले भाले पुलिस वाले सोचेंगे ये चार फुट दस इंच का आदमी थोड़ी मर्डर कर सकता है, सुबह सुबह हम ही मिले इसको। उन्हें क्या पता ये सच में मर्डर करके उसके छोटे छोटे टुकड़े काट के उन टुकड़ों को जला के और बची हुई हड्डियों को चक्की में पीस चुका है। फिर बाद में जब पुलिस को एहसास होगा कि साला तुम्हारी माँ का मनोहर कहानियां सच बोल रहा था बे ये, पर तब तक तो Sanjay Mishra ji का दिल बदल जाएगा, क्योंकि कोनो पाप नहीं किए हैं वो, खून नहीं किए हैं, Vadh किए हैं। वैसे तो मूवी में कई सारी थीम्स होने वाली हैं, पर एक जो मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है वो ये है कि किस तरह से माँ बाप अपना पेट काट काट के औलाद को बड़ा करते हैं, कुछ बनने के काबिल बनाते हैं, और बच्चे जब कुछ बन जाते हैं तो माँ बाप को दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकाल फेंक देते हैं अपनी ज़िंदगी से। तो ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। और ट्रेलर में जो संजय जी और नीना जी के बीच में मर्डर को लेकर जो संवाद चल रहा है वो देखना काफ़ी फनी लग रहा था। मूवी में डेफिनेटली डार्क ह्यूमर भी होने वाला है। तो ओवरऑल Vadh के ट्रेलर ने तो दिल जीत लिया, होपफुली मूवी भी दिल जीतेगी। और अगर सच में इन एक्टर्स की कदर करते हो तो मूवी देखने चले जाना बे, डाउनलोड करके मत देख लेना, पैसे खर्च करो।